Welcome to Blackboard. Friends, आज के मैथ्स के लेक्चर में एक नए चैप्टर को हम शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है Binomial Theorem. हिंदी होता है द्विपद प्रमेय। जी हाँ, बिल्कुल स्टार्टिंग से फ्रेश से इसको शुरू कर रहे हैं, बिल्कुल स्क्रैच से शुरू कर रहे हैं और बेसिक्स को कवर करते हुए हम प्रयास करेंगे कि एडवांस लेवल तक आपको लेके जाया जा सके। ठीक है, अगर आप इस लेक्चर का pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपली हमारे इस Telegram channel को ज्वाइन करिए, वहाँ से आप इस चैनल पे आने वाले सभी लेक्चर्स का pdf फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। ठीक, चलिए शुरू करते हैं। कोई भी चीज़ हम पढ़ते हैं तो उसके पहले हमें जानना होता है कि इससे फ़ायदा क्या हो सकता है, ठीक, या इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ी। क्योंकि जब हमें किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तभी हम नई नई चीज़ें बनाना, आविष्कार करना, ढूंढना सीखते हैं। ठीक, तो चलिए अभी क्या है ये ये जानने के पहले मैं आपको कुछ चीज़ें ये बताना चाहता हूँ जो आप पहले से जानते हैं, और उसमें से कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट को निकाल के आपके सामने रखूँगा कि आप कहेंगे कि वाह क्या बात है, हम ये चीज़ जानते तो थे लेकिन ऐसे सोचे नहीं थे। मतलब जो चीज़ आप पहले जानते थे उसको अब अपने तरीके से नहीं बल्कि मेरे तरीके से आपको आज देखना है। ठीक है, जैसे शुरुआत करते हैं। ए प्लस बी का होल पावर अगर ज़ीरो है और दिया गया है कि ए प्लस बी ज़ीरो के बराबर नहीं है तो इसका वैल्यू कितना होगा, तो वन होगा। ये आप पढ़े हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ का पावर ज़ीरो होता है तो उसका मान एक हो जाता है। कोई बड़ी बात नहीं, ये जानते हैं। कहेंगे सर इसमें कुछ भी नया नहीं। हाँ जी, आराम से मैं बताऊंगा नया क्या है। नेक्स्ट है ए प्लस बी का पावर वन है तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, तो ए प्लस बी ही आएगा। ठीक, यहाँ देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो A square plus two A B plus B square. जी हाँ, बिल्कुल आप जो जानते हैं मैंने वही लिखा है, लेकिन थोड़ा सा मैंने मॉडिफाई कर दिया कि ए स्क्वायर के साथ अगर बी का पावर जीरो लिख दे तो कोई दिक्कत, क्योंकि बी का पावर जीरो फिर वन हो जाता है। ठीक है, लास्ट में बी स्क्वायर है तो उसके बदले हम ए का पावर जीरो लिख देते हैं उसके साथ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फिर से ए का पावर जीरो हो जाएगा यहाँ पे तो इसका मान एक हो जाएगा। एक को बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे फिर से वापस यही मिल जाएगा। ठीक, मैं बताऊंगा इसका फ़ायदा क्या है। आगे ए प्लस बी का होल क्यूब, इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. ठीक, ये आप छठा सातवां क्लास में ये सारा चीज़ पढ़ चुके होंगे, कुछ भी नया अभी नहीं आ रहा है। अगला है ए प्लस बी का होल पावर फोर, तो इसको हमने कैसे लिख दिया, तो ए प्लस बी का whole cube into A plus B. ठीक ना, अब हम क्या करेंगे, ए प्लस बी का होल क्यूब निकालने आता है, लिख देंगे और उसमें ए प्लस बी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आपका आंसर कितना आने वाला है, A to the power four plus four A cube B plus six A square B square plus four A B का power three plus B to the power four. ये होगा ए प्लस बी का होल पावर फोर होगा उस केस में। ठीक, लेकिन मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि अगर मैं बोलूँ कि ए प्लस बी का होल पावर फिफ्टी कितना होगा ये बताओ। देख रहे हैं क्वेश्चन, ए प्लस बी का होल पावर फिफ्टी क्या होगा ये बताओ मुझे। तो कहोगे सर ये क्या बात हुई, हम तो बस whole square whole cube power four छः पाँच तक जा सकते हैं, छः तक जा सकते हैं, वो ए प्लस बी का होल पावर फिफ्टी कैसे निकालेंगे? तो चलो मैं आपके लिए एक और आसान क्वेश्चन देता हूँ कि अब बताओ ए प्लस बी का होल पावर ट्वेंटी हो तो क्या होगा। पचास से तो छोटा ही है ना, बनाओ। तो आप फिर परेशान हो जाओगे कि सर कैलकुलेशन बड़ा हो जाने वाला है। बिल्कुल सही बात है। हमारा काम आज का यही होगा कि हम आपको सिखाएंगे कि ऐसे बड़े-बड़े कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशंस को जल्दी से किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं। और जो मेथड यहाँ यूज़ करने वाले हैं वही मेथड कहलाता है Binomial Theorem, द्विपद प्रमेय, जिसके सहायता से आप ऐसे वैल्यूज़ को बहुत ही आसानी से फटाफट से निकाल सकते हैं। ठीक, लेकिन मैं बता दूं कि अगर आपने combinations का फॉर्मूला अच्छे से याद किया है तो उसका यूज़ हम इसमें करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगा। अगर आपने कॉम्बिनेशन पूरा नहीं किया है तो इस लेक्चर को देखने के बाद से कॉम्बिनेशन का बेसिक्स ज़रूर देख लीजिएगा कि आपको समस्या ना आ रही है। अगर कॉम्बिनेशन रेडी है तो फिर तो कोई बात ही नहीं, आप तैयार है फाइट करने के लिए। ठीक है, शुरू करते हैं। अब मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ सम इंटरेस्टिंग फैक्ट, कुछ महत्वपूर्ण आपके सामने तथ्य को मैं रख रहा हूँ। अब देखिए, फॉर्मूला ए प्लस बी का whole square A square plus two A plus B square होता है। ए प्लस बी का पावर वन हो तो ए प्लस बी होता है। ए प्लस बी का होल क्यूब होता है तो A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube होता है। कुछ भी नया नहीं है, बिल्कुल सही बात है। अब इस चीज़ को आप मेरे हिसाब से देखना शुरू करिए, फिर आपको समझ आएगा कि नया क्या है। पहला है the total number of terms in the expansion in the expansion is one more than the index. ठीक है, हिंदी होता है प्रसार में पदों की संख्या घातांक से एक अधिक है। ठीक, अच्छा देखना, ए प्लस बी के होल स्क्वायर में घातांक कितना है, दो है। ठीक है, अच्छा देखो, जब इसको एक्सपेंड किया A square plus two A B plus B square, तो ए स्क्वायर पहला टर्म है, टू ए बी दूसरा है और बी स्क्वायर कितना है, तीसरा है। तो घातांक दो था तो टर्म कितना आ गया, तीन आ गया। ए प्लस बी को होल क्यूब में देखो घातांक तीन है तो टर्म कितना आ रहा है, तो ए क्यूब पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया। समझ आ रहा है? तो हर एक एक्सप्रेशन में एक्सपेंड जो करते हैं, एक्सपेंशन जो निकालते हैं, तो घातांक से हमेशा एक ज़्यादा आता है प्रसार के पदों की संख्या। समझ आ रही है ना? इंटरेस्टिंग है ना, आपने कभी सोचा नहीं होगा, लेकिन ऐसे कोई भी फॉर्मूला लिख लो, हमेशा देखोगे कि घातांक से एक ज़्यादा आता है क्या, तो उसके प्रसार के पदों की संख्या। क्लियर है? चलो अगला देखते हैं।
Power of the first quantity a go on decreasing by one. Hindi हुआ कि जो पहला क्वांटिटी है ए, उसका पावर अगले टर्म में एक माइनस हो जाता है, एक घट जाता है हमेशा। वेयर एज जबकि the power of second quantity B, जो दूसरा क्वांटिटी बी है उसका पावर इंक्रीजेज बाई वन, एक एक करके वो बढ़ने लग जाता है, प्लस वन अगले टर्म में हो जाता है इन द सक्सेसिव टर्म्स, मतलब अगले आने वाले टर्म में। इसका हिंदी होगा, प्रसार के उत्तरोत्तर पदों में प्रथम एक की घातें एक के क्रम से घट रही है, जबकि द्वितीय राशि बी की घातें एक के क्रम में बढ़ रही है। ठीक है, इसको समझने का प्रयास करते हैं हम लोग। मैंने यहाँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर दिया है। ठीक, तो देखना ए स्क्वायर है तो ए का पावर कितना है, दो है, यहाँ पे ए का पावर हो गया दो। टू ए बी में ए का पावर कितना है, एक है, और बी स्क्वायर है तो कुछ नहीं है तो ए का पावर यहाँ क्या है, जीरो है। तो देखना पहले में ए का पावर दो था, दूसरे में ए का पावर एक हो गया, तीसरे में ए का पावर क्या हो गया, जीरो हो गया। तो देख रहे हैं अगले वाले में पिछले से माइनस वन हो रहा है पावर। ठीक, वहीं बी को चेक करते हैं, ए स्क्वायर है तो कुछ नहीं है तो बी का पावर क्या है यहाँ पे, जीरो है। तो पहले में बी का पावर जीरो है, दूसरे में बी का पावर वन है टू ए बी में, और तीसरे में बी का पावर कितना हो गया, टू हो गया। मतलब क्या समझे आप कि ए का जो पावर है वो अगले वाले टर्म में माइनस वन होते जा रहा है, जबकि बी जो है अगले आने वाले टर्म में उसका पावर एक एक करके बढ़ रहा है, प्लस वन होते जा रहा है। सब में यही हो रहा है। ए प्लस बी का होल क्यूब है, यहाँ भी चेक कर लीजिए, यहाँ पावर थ्री है ए का, यहाँ ए का पावर टू है, यहाँ ए का पावर वन है, और यहाँ ए है ही नहीं, मतलब ए का पावर क्या है, जीरो है। वहीं बी देखिए, पहले में ए क्यू के साथ बी है नहीं तो बी जीरो है, दूसरे में सिर्फ बी मतलब पावर एक है, तीसरे में दो है, और चौथे में क्या है, तीन है। इसी चीज़ को लिखा गया है कि पहला क्वांटिटी का पावर माइनस वन होते जाता है अगले आने वाले टर्म में, जबकि दूसरा वाला क्वांटिटी प्लस वन होते हुए आगे बढ़ने लग जाता है। ठीक है, क्लियर इतना? मैं सबका हिंदी भी बोल रहा हूँ कि अगर आप हिंदी से पढ़ते हैं तो हिंदी भी लिख लें कि आपको समस्या ना हो। अगला है, in each term of the expression the sum of the indices of A and B is the is the same and is equal to the index of A plus B. ठीक, इसका हिंदी समझते हैं क्या होता है। इसका हिंदी होगा, प्रसार के प्रत्येक पद में ए और बी की घातों का योग समान है और ए प्लस बी की घात के बराबर है। ठीक, समझते हैं कैसे।
ए प्लस बी का घात यहाँ कितना है बउआ, टू है ना। हाँ, सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। ए प्लस बी का घात कितना हो गया, दो हो गया। इसमें देखो ए और बी सबका पावर जोड़ोगे तो कितना आएगा, दो ही आएगा ना, क्योंकि बी का पावर जीरो है यहाँ पे और ए का पावर क्या है, टू है, तो जोड़ा दो प्लस जीरो कितना हो गया, दो हो गया। इधर देखो टू ए बी में ए का पावर वन और बी का पावर वन, वन प्लस वन कितना, टू हुआ। इधर देखो बी का दो है, ए नहीं है तो ए क्या है, जीरो है, तो इधर भी टू हुआ। मतलब देख रहे हैं ए प्लस बी का होल पावर जितना था, इधर ए और बी दोनों को हर टर्म में मिला देते हैं तो पावर जोड़ने पे उतना ही आ रहा है। ए प्लस बी का होल क्यू में आप चेक कर सकते हैं सेम चीज़ को। इसमें ए प्लस बी का होल क्यू है ना, मतलब पावर तीन आना चाहिए। तो देखो इधर ए का पावर तीन है, इधर ए दो है और बी एक है, मिलकर तीन हो गया। फिर यहाँ पे ए एक है और बी दो है, मिलकर क्या हो गया, तीन हो गया। इधर बी तीन हो गया। देख रहे हैं, तो जितना आपको होल पावर है सब जगह उतना ही आ रहा है। देख रहे हैं ना, इंटरेस्टिंग है ना। अब तक आप इस सभी फॉर्मूला को देखे थे, पढ़े थे, समझे थे, यूज़ भी किए थे, लेकिन जो चीज़ मैं आपको आज बता रहा हूँ शायद आप में से ज़्यादातर लोगों ने इस चीज़ के बारे में पहले कभी देखा नहीं होगा। इसी को कहते हैं चीज़ें वही होती है, बस देखने का नज़रिया बदल जाता है, और जब देखने का नज़रिया बदल जाता है तो चीज़ें आपके लिए बहुत ही अट्रैक्टिव हो जाती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल एक जादूगर वाला खेल खेलने वाले हैं हम लोग, ठीक है, जैसे बच्चे खेलते हैं ना नंबर लिख लिख के, वैसे ही खेलने वाले हैं। बिल्कुल कुछ भी बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है। देखिएगा ए प्लस बी का अगर होल पावर ज़ीरो हो तो वैल्यू हो गया वन। इंडेक्स मतलब घात कितना है, ज़ीरो है, देख रहे हैं ना यहाँ पे ज़ीरो है। कोएफिशिएंट क्या आ गया, वन आ गया। अगला देखते हैं ए प्लस बी का होल पावर वन है, इसका वैल्यू कितना होता है, ए प्लस बी। इंडेक्स कितना हो गया, वन, क्योंकि ए प्लस बी का पावर कितना है, वन है। यहाँ पे जो कोएफिशिएंट लिखेंगे तो ए का कोएफिशिएंट कितना है, एक है ना, और बी का कितना है, इस वाले में ए का भी एक है और बी का भी एक। कोएफिशिएंट मतलब जो उसका गुणांक होता है, दोनों का एक है, तो हमने ये ए वाला लिख दिया और ये वाला बी हो गया, चलेगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो इंडेक्स कितना हो गया, टू, क्योंकि होल स्क्वायर निकाल रहे हैं। Formula A square plus two A B plus B square. A square का कोएफिशिएंट कितना है, वन, तो हमने यहाँ वन लिख दिया है। ए बी का कोएफिशिएंट टू, तो हमने यहाँ टू लिख दिया। बी स्क्वायर कोएफिशिएंट वन है, तो हमने यहाँ वन लिख दिया, चलेगा ना। अगला है ए प्लस बी का whole power three, A plus B cube, तो formula A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. इसका इंडेक्स कितना होगा आप खुद से बताओ, तो क्यू निकाल रहे हैं ना, तो इंडेक्स कितना हो गया, थ्री हो गया। अब इसमें दिक्कत होगी तो पिटाई होगी सबकी। यहाँ पे कोएफिशिएंट चेक करो, तो कोएफिशिएंट अगर देखोगे तो ए क्यू का कोएफिशिएंट वन है, तो हमने क्या लिख दिया, वन लिख दिया। ए स्क्वायर बी का कोएफिशिएंट थ्री है, तो हमने थ्री लिख दिया। ए बी स्क्वायर कोएफिशिएंट थ्री है, तो फिर से थ्री लिख दिया। और बी क्यू का कोएफिशिएंट वन है, तो हमने क्या लिख दिया, वन लिख दिया, चलेगा। अगला है A plus B to the power four, whole power four है, तो इंडेक्स कितना हो गया, फोर हो गया। ए टू द पावर फोर का कोएफिशिएंट वन, तो वन लिख दिया यहाँ पे।
ए क्यू बी का कोएफिशिएंट फोर है तो यहाँ फोर लिखा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर का सिक्स है तो यहाँ सिक्स लिखा, ए बी क्यू का कोएफिशिएंट फोर है तो फोर लिखा, और b to the power four का कोएफिशिएंट कुछ नहीं है तो क्या है, वन है, तो हमने वन लिखा। अच्छा, इसको अच्छे से देखना, ठीक है। तो देख रहे हो ये कुछ ऐसा एक शेप बन रहा है ना, कुछ इस तरीके से देख रहे हैं ना, ये क्या हो गया, एक ट्रायंगल हो गया, एक त्रिभुज हो गया। या यहाँ भी देखिए, ये भी एक नया चीज़ है, इसके बारे में बताऊंगा। तो क्या है, कुछ आपको ट्रायंगुलर शेप दिख रहा है त्रिभुज की तरह, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया है, पास्कल्स ट्रायंगल रखा गया है, पास्कल का त्रिभुज रखा गया। इसका एक और नाम है पिंगल के मेरुप्रस्थ। तो इसको पास्कल ट्रायंगल के अलावा पिंगल के मेरुप्रस्थ नाम से भी जाना जाता है। ठीक, ये समझ गए ना कहाँ से आ रहा है। अच्छा चलिए, हमने यहाँ क्या देखा, तो इस फॉर्मूला के हिसाब से इस ट्रायंगल को बनाना सीखा। ठीक, अब हम रिवर्स कर रहे हैं, मतलब अब हम कह रहे हैं कि आप भूल जाओ कि ऐसा कोई फॉर्मूला आपको दिया भी गया है। ठीक है, अगर खुद से बनाना हो तो क्या करेंगे बिना फॉर्मूला जाने, तो आप बिल्कुल लिख सकते हैं, सब लिख सकते हैं। देखिए कैसे, ध्यान रखिएगा, पहला और बाद वाला क्या आएगा, वन आएगा सब में। इधर देखिए सब में पहला वन है, इधर भी सब में पहला वन है, और नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, तो इसका इंडेक्स फोर है ना, तो यहाँ नंबर ऑफ टर्म्स काउंट करिए तो फाइव हो गया। इंडेक्स थ्री है तो इधर कितना है, फोर है, इधर टू था तो इधर थ्री है, इधर वन था तो इधर टू है, मतलब इंडेक्स से एक ज़्यादा है, चलेगा ना। अच्छा देखना अब ये कैसे आ रहा है। चलो अब इंडेक्स वन की बात करते हैं, मतलब ए प्लस बी का होल पावर वन रहे तो, तो कितना है, वन वन है। अगर पावर वही टू हो जा रहा है तो कैसे लिखें, तो देखो पावर टू का मतलब क्या कि इसमें कितने टर्म आने वाले हैं, तीन आने वाला है। तो पहला और आखिरी वाला तो वन हो गया, तो बच क्या गया सिर्फ ये दोनों जब वन हो गया तो बच गया एक बीच वाला। तो कैसे लिखेंगे, तो जो ऊपर वाला दोनों है ना वन और वन, इसको ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा क्या। तो इसको हमने क्या कर दिया कि टू लिख दिया। एक बार फिर समझते हैं कि यहाँ पे टू है इंडेक्स, मतलब कितने टर्म आने वाला है, थ्री आने वाला है। तो मैंने कहा ना पहला और आखिरी हमेशा वन होता है, तो आपने पहला भी वन लिख दिया और आखिरी भी वन लिख दिया। बीच वाला कितना आएगा, तो जो ऊपर वाला दोनों है उसको ऐड कर दिया, यहाँ देख रहे हैं एक ट्रायंगल के माध्यम से ऐड किया गया, तो कितना आ गया, वन प्लस वन टू आ गया। ठीक, इसका अगला निकालना है, तो इसका अगला का इंडेक्स कितना होगा, दो के बाद तीन होता है। ये फॉर्मूला भूल जाओ, इसकी ज़रूरत अभी हमें नहीं है। तो थ्री होगा, तो पहला और सबसे लास्ट वाला वन, देखो मैंने लिख दिया पहला और सबसे लास्ट वाला वन, तो दो तो निकल गया, लाना कितना है चार को, क्योंकि थ्री प्लस वन चार लाना है हमें, चलेगा ना। तो देखो इन दोनों को ऐड किया तो कितना आ गया थ्री, फिर इस दो और एक को ऐड किया तो फिर आ गया थ्री। ठीक है, अगले में क्या होगा, जब यहाँ इंडेक्स फोर आएगा तो पहला और आखिरी वन तो रहेगा ही, कितने टर्म आने वाले थे तो पाँच, क्योंकि चार पावर कर रहे हैं तो पाँच आएगा, एक ज़्यादा आता है।
तो पहला और आखिरी वन वन हो गया, बच गया तीन। तो इस तीन और वन को हमने ऐड किया किसको, तो इस थ्री और वन को जब हम ऐड करने जा रहे हैं, देखना अच्छे से, ये हो गया थ्री और वन, तो कितना आ गया, फोर आ गया। फिर ये थ्री और थ्री मिलकर कितना आ गया, सिक्स आ गया, और ये थ्री और वन मिलकर कितना हो गया, फोर हो गया। तो इस तरीके से आप अगला आने वाला कोई भी टर्म अगर लिखना होगा तो आसानी से लिख सकते हैं। ठीक है, फिर से समझा देते हैं। पावर फोर है, ठीक, तो टर्म कितने आने वाले, पाँच आने वाले। पहला तो वन होता है और आखिरी भी वन होता है, बच गया बीच का तीन। तो कैसे लिखें, तो ये थ्री प्लस वन मिलकर फोर हो गया, ये थ्री प्लस थ्री मिलकर सिक्स हो गया, फिर ये थ्री प्लस वन मिलकर फोर हो गया। इस तरीके से इसका अगला लिखना होता तो यहाँ इंडेक्स कितना होता, फाइव होता। टर्म कितने आते, छः आते, तो पहला और आखिरी तो वन वन हो जाता, बच गया कितना, चार। तो क्या क्या होता, तो फोर प्लस वन एक फाइव हो जाता, सिक्स प्लस फोर एक टेन हो जाता, फिर सिक्स प्लस फोर एक टेन हो जाता, और फोर प्लस वन कितना हो जाता, फाइव हो जाता। इस तरीके से ऐसे ट्रायंगल्स को आप आसानी से आगे बढ़ाते जा सकते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत अगर प्रॉब्लम हो तो मुझे बताना है। अगला है binomial theorem for a positive integral index. ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होने वाला है जिसके हेल्प से आप सारे क्वेश्चंस को करने वाले हैं। हिंदी होता है द्विपद प्रमेय किसी धन पूर्णांक के लिए, किसी धन पूर्णांक के लिए। तो मानते हैं कि हम n के लिए निकाल रहे हैं, तो n क्या है, एक धन पूर्णांक है, एक पॉजिटिव इंटीजर है। तो क्वेश्चन आपसे कहे कि a plus x to the power n का फॉर्मूला क्या होगा, तो ध्यान से अच्छे से समझेंगे। पहले टर्म में आप शुरू करेंगे एन सी ज़ीरो से, दूसरे में एन सी वन हो जाएगा, तीसरे में एन सी टू हो जाएगा, चौथे में तो एन सी थ्री हो जाएगा, और लास्ट वाला कितना होगा तो एन सी एन होगा, क्योंकि एन तक जाना था। अच्छा, फिर खूब ध्यान समझेंगे, ए का जो पावर होगा तो यहाँ क्या है, एन है ना, तो यहाँ भी ए का पावर हो जाएगा एन। एन सी ज़ीरो निकालना था तो एक्स का पावर कितना होगा, ज़ीरो होगा। ठीक, दूसरे में देखना एन सी वन है तो ए का पावर जो होगा वो अब एन में से एक माइनस होगा, तो ए का पावर एन माइनस वन और एक्स का पावर कितना, पहले वाले में ज़ीरो था तो दूसरे वाले में वन हो गया। मतलब N C zero, N C one, N C two, N C three आते जाएगा। ए का पावर एन है तो दूसरे में ए का पावर एन माइनस वन, तीसरे में ए का पावर एन माइनस टू, ऐसे घटते जाएगा। और एक्स का पावर पहले में ज़ीरो है तो दूसरे में एक्स का पावर वन, तीसरे में एक्स का पावर टू, चौथे में एक्स का पावर थ्री करके ये बढ़ते चला जाएगा। इस तरीके से आप कुछ इसको याद रख सकते हैं। तो a plus x to the power n का फॉर्मूला आपके सामने यहाँ लिखा गया है। एक बार फिर समझा देते हैं।
पहले टर्म में एन सी ज़ीरो, दूसरे में एन सी वन, तीसरे में एन सी टू, ऐसे करके आगे बढ़ेगा और एन तक जाना है तो लास्ट वाला टर्म कितना होगा, तो एन सी एन होगा। ठीक, अच्छा, अब शुरुआत होती है तो ए हमेशा मैक्सिमम से शुरू होता है, अधिकतम से शुरू होता है। तो एन था ना निकालना, तो ए का पावर एन, तो एक्स कितना हो गया, जीरो हो गया। दूसरे में ए का पावर एक घटा दो तो एन माइनस वन और एक्स बढ़ा दो एक, तो पहले में जीरो था एक्स, तो दूसरे में कितना हो गया, वन हो गया। तीसरे में एक और घटा दो ए में, तो पहले में एन माइनस वन था, दूसरे में ए का power n minus two, x का पावर एक बढ़ा दो तो पहले में एक्स का पावर वन था तो इधर एक्स का पावर टू हो गया, ऐसे बढ़ते जाएगा। तो ये पूरा फॉर्मूला हुआ किसका, तो a plus x to the power n का। अब आप यहाँ पे कोई भी पावर इंटीजर रखेंगे ना, बीस, तीस, चालीस, पचास, कुछ भी, उसका मान आसानी से निकाल सकते हैं। और ये दो लिखा गया है सेम टू सेम उसी फॉर्मूला को कहीं कहीं इस फॉर्मेट में भी लिखा जाता है, ये दोनों सेम टू सेम एक ही बात होता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, कुछ ऑब्जर्वेशंस यहाँ देखते हैं कि क्या-क्या हमें यहाँ से प्राप्त हो। पहला है कि number of terms in the expansion of a plus b to the power n is n plus one. मैंने कहा था ना, अगर ए प्लस बी का होल स्क्वायर निकले लिखते हैं तो एक्सपेंशन का टर्म कितना होता है, तीन आता है। प्रसार करने पर कितना पद आता है, तीन आता है। ठीक है, ए प्लस बी का होल क्यू निकले निकलने जाते हैं तो प्रसार का पद चार आता है, तो पावर जितना है उससे एक ज़्यादा आता है। तो यहाँ पे पावर एन है ना, तो कितना आएगा, तो एन प्लस वन आएगा, एक ज़्यादा आएगा। ठीक, दूसरा कह रहा है the coefficient N C R, देख रहे हैं यहाँ एन सी वन है, फिर एन सी टू है, ऐसे बढ़ते जा रहा है। तो जो एन सी आर होता है उसको क्या बोलते हैं, तो इसको Binomial Theorem का कोफिशिएंट बोलते हैं, बाइनोमियल कोफिशिएंट कहते हैं। ठीक है, द्विपद का गुणांक कहते हैं किसको, तो एन सी आर को। ठीक, अगला है the sum of indices of a and b is n in every term of the expansion, कि इस एक्सपेंशन का, ये जो एक्सपेंशन है ना, इसका कोई भी टर्म उठा लो तो ए और बी के पावर को जोड़ोगे ना तो हमेशा एन ही आएगा। जैसे देख लो, पहले में एन है, दूसरे में ए एन माइनस वन है, तो एक्स क्या है, वन है, तो n minus one plus one कितना, फिर से एन हो गया। तीसरे में भी ए और एक्स का पावर जोड़ो, फिर से एन आएगा, तो हमेशा ही कितने के बराबर रहेगा, एन के बराबर रहेगा। ठीक है, वीडियो को दोबारा ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये फ्रेश टॉपिक है और थोड़ा सा कैलकुलेशन यहाँ पे हार्ड होता है। ठीक, चलिए एक एग्जाम्पल आपके सामने करते हैं। X plus y to the power five, sorry x plus y नहीं लिखना था यहाँ पे, ए प्लस बी लिखना था। ठीक है, a plus b to the power five हमें निकालना है। ठीक, अब देखना सिंपल सा है, a plus b to the power five हमको लिखना है तो क्या करें, बताओ, एन सी जीरो शुरू होता था ना, देखो ना यहाँ पे एन सी जीरो शुरू होता था क्या, दिख रहा है फॉर्मूला यहाँ पे एन सी जीरो, ठीक है। तो एन का मतलब क्या, अब पाँच है, अब हमें क्या है पाँच है, तो पाँच सी जीरो, पाँच सी वन, पाँच सी टू, पाँच सी थ्री, पाँच सी फोर, पाँच सी फाइव, समझ रहे हैं? अच्छा, पाँच सी शून्य, पाँच सी एक, पाँच सी दो, अब वही बात हुआ, ठीक। फिर क्या होता था कि ए का पावर मैक्सिमम होता था, तो हमने देखो ए का पावर पाँच रखा, इसमें पाँच माइनस एक, इसमें पाँच माइनस दो, इसमें पाँच माइनस तीन, इधर पाँच माइनस चार, इसमें पाँच माइनस पाँच। बी का पावर जीरो से बढ़ने लग जाता था ना, तो देखो पहले में बी का पावर जीरो है, दूसरे में बी का पावर वन है, तीसरे में बी का पावर टू है, तीसरे में बी का पावर थ्री है, चौथे में बी का पावर फोर है, पाँचवें में बी का पावर पाँच है। अच्छा, अब छठे में मत चले जाना क्योंकि हमें पाँच तक ही निकालना है, ठीक है। ये ए प्लस बी है, एक्स प्लस वाई के बदले, ठीक है, गलती से एक्स प्लस वाई हो गया। सिंप्लीफाई करेंगे तो फाइव सी जीरो वन होता है, आपको पता ही है। बी का पावर जीरो क्या होता है, वन होता है, ये भी पता ही है। तो क्या बच जाएगा, A to the power five बच जाएगा, मैंने यहाँ लिख दिया। फाइव सी वन, ए का पावर फोर इंटू बी, ये वाला टर्म हो गया। ये देखो फाइव सी टू, ए का पावर तीन और बी स्क्वायर हो गया, लिख दिया। तो सबको मैंने यहाँ लिख दिया। अब क्या हमें five C one, five C two, five C three, five C four और फाइव सी फाइव का मान पता होना चाहिए। तो फाइव सी वन आपको ये निकालने आता है, कितना होगा, पाँच होगा। फाइव सी टू कितना होगा, दस होगा। फाइव सी थ्री कितना होगा, ये भी दस होगा। और फाइव सी फोर कितना होगा, पाँच होगा। कॉम्बिनेशन का बिल्कुल बेसिक है, तो बदमाशी नहीं, आप सबको आता है ये चीज़। तो हमने क्या कर दिया, फाइव सी वन जहाँ जहाँ है उसको हटाना शुरू किया, तो क्या आ गया, A to the power five plus five A to the power four B plus ten A cube B square plus ten A square B cube plus five A B to the power four plus B to the power five. ये इसका आंसर रहा। ये आपका पहला एग्जाम्पल है, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। अगर कोई डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। Thank you for watching, thank you very much.